सरकारी स्लिवस में और जो आपको ये PDF गंदी से दिख रही न ये गंदी सी है ये website पर उत्तर प्रदेश राज सड़क परिवायन निगम द्वारा इसी इसी कलर की डाली गई है तो इसमें मेरा कोई योगदान नहीं गंदी डालने में अब वैकेंसी एक बारे में डिटेल में आधार पर समविदा समविदा जिसे आप टंप्रेरी कह सकते हो ठीक है समविदा के आधार पर परिचालकों ठीक है तो परिचालक आप समझते होंगे conductor अंग्रेजी में कहते हैं नहीं जानते हों तो conductor को तो सुने होगा तो conductor की vacancy है समिधा vacancy है और ये छेतर कौन सा रहने वाला है सहारन पूर छेतर की तो सहारन पूर छेतर में आपको conductor की नोकरी करनी पड़ेगी जो सरकारी बसेज है उत्तर प्रदेश की ठीक है तो ये इसकी मोटी मोटी जानकारी होगी और आगे बढ़ते हैं आपको इसमें अपना online form भरना है और इसका कोई अन्य दूसरा जुगार नहीं है आपको online form ही इसम समय काफी कम है 23 से 29 सप्टमबर आज 24 सप्टमबर हो गई तो आपके हाथ में करीब करीब 5 दिन है तो लेट मत कीजीगा और इस वीडियो को आप देख रहे हैं तो अपने WhatsApp या Facebook या Instagram या जो भी आपके पास handle है या आप मुख से भी बता सकते हैं कि भाई उसमें वेकेंसी आ ützen है डिपोज में जो सारन पुर ये देखें सारन पूर 19 के जो छेत्रि कालजय में सबीडि इपोज मतलब की सारन पूर में मुझा मर्मद्पणनगर में चुट्मुल पूर में खटावली में षामली में गणगों में यहां के नोटिस बोर पर रही और यह जो है ना यह सारा एरिया आता है सहारनपुर के अंडर में तो आपको इन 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 इलाकों में बसेस में कंडेक्टर की नोकरी करनी होगी यह लोकेशन की बात हो गई और थोड़ा आपकी है 111 वैकेंसी ठीक है और इसमें जो अंसुची जाती के लिए 23 है अंसुची स्टी के लिए 14 है वह भी के लिए कोई सीटों का प्रावधान नहीं किया गया आपके फॉर्म 29 तक चलेंगे रात के सामके पांच वे तक ध्यान नहीं तो जितनी जल्ली हो सके अपना फॉर्म इस वेबसाइट पर भर देना और आंगे देखते हैं अब देखिए आपकी जो उम्र सीमा है आपकी उम् इसी वालों को पांस साल की छूट दी जाएगी ठीक है यह इंपोर्टन चीज थी अब देखिए जब आप चैनित हो जाएंगे तो आपको दो सप्ता का प्रसिछण कारकरम यह लोग जो है न अब अब अंटित करेंगे तो आपको प्रसिछण भी लेना पड़ेगा के बारे में कहीं कोई जानकारी नहीं दी गई है इसके संबंद में आप यह नोटिफिक्शन दुबारह से भी पड़ सकते हैं मैं इसका लिंक नीचे कमेंट बॉक्स में दे दूँगा अब देखो यह बात हो गई अब इसकी एजूकेशन कौलिफिकेशन देख लेते हैं त और इसके अलावा आप यहां से देख सकते हैं कच्छा बारह पास के बाद जो में चीज़ें आपको बताने जारों इन में से कोई एक चीज आपके पास होनी चाहिए तभी आप इसके लिए योग्य माने जाएंगे तो देखिए नंबर एक पर आपको क्या होना चाहिए नि यह रें जो भूदपूर सैनिक है तो भी फॉर्म बढ़ सकते हो अर शैनिक बलों के सेवा नर कर्मचारी वो भी भर सकते हैं एन सी सी के बी सर्टिवेट बी का मतलब अगर आपको बास बी है और सी तो आप भर सकते हो इसमें ठीक है कच्छा बारह पास हो और साथ में निलि का certificate है तो भी आप इसमें form भर सकते हो IT जो मैंने यह 8 चीज़ें आपको गनाई कोई एक चीज से होनी तब ही आप इस वेकेंसी के एक पात्र अभ्यर्थी माने जाएंगे इंपोर्टन चीज़ें हो गई और आगे देख लेते हैं इसके कुछ और मैतपूर्ण जरूरी चीज़ें है फॉर्म फिस के बारे हम देख लो जो जनरल और OVC वाले उनसे फॉर्म फिस ले जाएगी 200 रुपए और जो SCHT भूदपूर सैनिक उनसे 100 रुपए और जो इना सेवा निवरत करमचारी हैं जो उत्तर प्रदेश परिवान निगम की और जो मृतक आसरित के लिए बच्चे अपलाई करने वाले हैं उनके लिए फॉर्म ये निसूल कर रखा गया है जब आप अपना फॉर्म बारेंगे तो ये जो फॉर्म फीस है आप डेविट कार्ड, इंटरनेट बैंकी, क्रेडिट कार्ड वगएरा से कटवा पाएंगे ठीक, इसमें कुछ खास बात नहीं थी और आँगे देखेंगे अब देखिए, आपकी जो मेरिट लिष्ट है, वो बनाई जाएगी सिर्फ और सिर्फ कच्छा बारा के नंबर पर कितने के नंबर पर? मैं थोड़ा सा बड़ा पिन लेता हूँ 12 के नंबर पर, कच्छा बारा के जो आपके नंबर है उन्हीं के बेस पर आपकी फाइनल मेरिट लिष्ट बनाई जाएगी यह चीज़ ध्यान रखिएगा तो भाई जिनके पास बार वही में आच्छे नंबर वो लोग जरूर इसमें अप्लाई करें क्योंकि आपके पास जान से बहुत ज़्यादा हो जाएंगे ठीक है तो यह चीज़ आपको देख सकते हैं और जो बचाइन नित हो जाएंगे तो यह आपको डिपो में किसी भी डिपो में आपको तयनाथ किया जासकता अब देखिए ये वेकेंसी जो है उत्तर प्रदेस वालों के लिए, यूपी वालों के लिए, अब दूसरी एक चीज और है, ये जो वेकेंसी है, ये सहारनपुर डिपो में है, सहारनपुर, सहारनपुर डिपो में, तो उत्तर प्रदेस में आता है, अब उत्तर प्रदेस में तो अगर अप सहारनपूर रीजन के रहने वाली हो तब आपको आयिज जन्रल कंडिडेट किया जाएगा यह नवा नंबर लिख रखा है आप जो है ना जब मैं आपका लिंक दे दूँगा इसका लिंक दे दूँगा तब आप अच्छे से उसे और देख पाएंगे तो यह चीज काफी इंपोर्टन थी आपसे ध्यान न कीगा एक और जरूरी बात कि जब आपकी दो हपते की तो आपके 10,000 रुपए जब कर लिए जाएंगे ग्यारा महिने से पहले अगर आप काम छोड़ कर जाते हैं कंड़क्टर की नवकरी छोड़ते हैं तो आपको 10,000 रुपए आपके चले जाएंगे इसलिए जमा करा जाते हैं कहीं ऐसा नहों आपने दो हपते की ट्रेनिंग ह होती है ट्रेनिंग ले लिए आपने फिर आप इसे छोड़ दें तो आपकी फाल्तुक वेकेंसी भी खाली हो जाएगी तो इसलिए यह चीज आप से जमा कराई जाएगी तो और आपको जो आपको तनख्वा मिलेगी वो किलोमीटर के आधार पर आपका भुगतान किये आते हैं तो हमें कमेंट कर सकते हैं और वीडियो पसंद आयो तो इसे लाइक कीजिए लेकिन लाइक से ज़्यादा जुरूरी से सेर कीजिए अपने वाटसब इंस्टाग्राम जो भी आपके पास में है ताकि क्योंकि इसमें फॉर्म बनने की जो ना तारीक हैं वो काफी कम हैं पांच दिन से से हैं तो जल्दी से जल्दी ज्यादा से ज्यादा लोगों पास पहुंच सके इस वीडियो में इतना ही हम आपसे मिलते हैं लोडियों तब तक के लिए वंदे मात्रम